तो अब आप समझ के होंगे कि भारत की विदेश नीति के निर्धारण में कौन-कौन से तक्त्व हम भूमिका निभाते हैं और पंडित नहरू इसमें कितने महत्पूर्ण हो जाते हैं आगे बढ़ने के पहले इस पर विस्तार से हम संक्षिप में थोड़ी परिभाशा जान लें परिभाशा के रूप में विदेश नीति का अर्थ है प्रतेक देश की सरकार अपने हितों का ध्यान रखकर अपने हितों का ध्यान रखकर दूसरे देशों का संबंद स्थापित कर अपने हित स्वाहित का ध्यान रखते हुए दूसरे देशों से संबंद स्थापित करती है तथा अंतराश्टी प्रश्णों पर अंतराश्टी मुद्दों पर अपना दृष्टिकोन कुछ सिध्धानतों के आधार पर रखती है दो बातें इसमें शामिल हैं पहला स्वाहित को लेकर दूसरों से संबंद और दूसरा अंतराश्टी मामलों में अपने दृष्टिकोन को रखना अपने सिध्धानतों के आधार पर ये दो बाते मिलकर किसी देश की विदेश नीती बनाते हैं इसे ही विदेश नीती कहते हैं नॉर्मन एल हिल उन्होंने कहा है विदेश नीती एक राष्ट द्वारा दूसरे राष्ट्रों की तुलना में अपने हितों को विक्सित करने के लिए किये गए उपायों का मूल सार है एक राष्ट द्वारा दूसरे राष्टों की तुलना में अपने हितों को विक्सित करने का प्रयास ये विदेश नीती है अब जब एक राष्ट दूसरे राष्ट की तुलना में अपने हित को आगे बढ़ाता है तो निश्चित रूप से दूसर राष्ट भी ऐसे ही करता है कई बार यही हितों की टकराहट होती है कई बार यहीं पर राजनीती यहीं पर सूजबूज और यहीं पर समझ से काम लेना पड़ता है यही विदेशनीती का हिस्सा है यही राजनीती, यही समझ, यही सूजबूज एक अच्छी विदेशनीती की पहचान है जिसमें टक्राओ ना हो और सभी का हित साधलिया जाए हाटमेन उनका कहना है कि विदेश नीती सोच समझ कर चुने हुए राष्ट्री हितों का विवरन है यानि अपने हित को सरवो परी रखा जाता है विदेशनीति में और सभी देश अपने हितों को सरवो परी रखते हैं जब ऐसा होता है तो सभाविक है आप दूसरे देशों की कीमत पर आप आगे बढ़ना चाहते हैं लेकिन साथ ही टकराओ ना हो ये भी सुनिश्चित करना है यही विदेश नीति के अंतरगत आने वाला एक शब्द है जिसे हम कूट नीति कहते हैं ठीक तो अब हम चलते हैं भारत की विदेश नीति पर भारत की विदेश नीति के माइने क्या है जह था मैंने बताया कि विदेशनीती हित को अपने हित को आगे बढ़ाने का साधन है और अपना हित यहने अपना विकास इस विदेशनीती है भारत की जो विदेशनीती है उसका राष्ट्री हितों की रक्षा और सम्वंधन के साथ साथ अंतर राष्ट्री सहयोग और शांती को बढ़ावा देना भारत की विदेशनीती का एक अंग है अंतर राष्ट्री सहयोग और शांती को बढ़ावा देना स्वतन्ता से पहले 1947 से पहले भारत की विदेश नीति अंग्रेजों के हाथ में थी क्योंकि भारत की अपनी कोई विदेश नीति तो थी नहीं वो तो अंग्रेजों की विदेश नीति की तरह थी और भारत की विदेशनीटी को एक तरीके थे ब्रिटेन ही निर्धारित करता था क्योंकि उसमें भारत ब्रिटेन का ब्रिटिश सामराज्य का एक हिस्सा होता था तो ब्रिटेन के हित को सर्वोपद्री रखते हुए भारत की विदेशनीटी बनाई जाती थी लेकिन 15 अगस 47 भारत स्वतंत्र होता है तो राष्ट्री हित की बात होती है राष्ट्री हित को विदेश नीति का मूल आधार बनाया जाता है ब्रिटेन के हित को नहीं ब्रिटेन के समराजवादी हित को नहीं लेकिन इसकार्थ यह नहीं मानना चाहिए कि भारत की विदेश नीति अब स्वार्थ पूर्ण हो जाएगी ये निकेन पकारेण वो अपने विकास के लिए ही देखेगा और या उसमें किसी तरह का सिध्धान्त नहीं होगा किसी तरह का आदर्श नहीं होगा, ऐसा नहीं था भारत की विदेश नीति, स्वाचनता के बाद भारत के हित्धों के लिए कारेगी ये सुनिश्चित करते हुए कि इन हित्धों की साधना के पीछे कुछ उसके आदर्श हों, कुछ उसूल हों और उसके साथ ही साथ इसमें स्वार्थ की बू ना है वसिद है वे कुटम्ब कम ये भारत का एक प्रसिद उक्तवा के रहा है और थाथ पूरे विश्व को हम एक कुटम्ब मानते हूं तो हमें ये सुनिश्चित करना है अपनी विदेश नीति के अनुपालन में कि हमारा हित तो सधे साथ ही साथ विश्व का हित भी हो ये हमारा एक लक्ष रहा है मुख्य लक्ष रहा है अर्थात भारत की विदेश नीति स्वार्थ पूर ना हो भारत की विदेश नीति आदर्श ही ना हो और इसलिए हमने अपने सम्विधान में भी इसको सुनिश्चित किया है इन बातों को समाहित किया है आखात कर भारत के सम्विधान के अनुच्छेद इंकावन में विदेश नीति की मूल बातों को शामिल किया है यदि हम इसकी बात करें धारा इंकावन की अनुच्छेद इंकावन की तो उसमें अंतराश्टी सुरक्षा और अंतराश्टी शान्ति को बढ़ावा ये बात लिखी गई है आपने सम्विधान का अधियान करते हुई एक बात समझी होगी कि जिस तरह हमारे सम्विधान निर्माताओं ने एक अध्याय मूल अधिकारों को दिया है ऐसा ही एक अध्याय दिशा निर्देशकों पर भी है ये दिशा निर्देशक क्या है दिशा निर्देशक वे सिध्धान्त हैं ये नियम नहीं है पहली बात तो ये निर्देशक है केवल दिशा देते हैं ये कानून नहीं है ये सिध्धान्त है तो फिर इनका उद्यश क्या है यदि ये कानून नहीं है तो समविधान में क्यों श भी सरकार किसी भी तरह का किसी भी क्षेतर में कानून बनाए या कोई भी कारे करे तो सरकार से अपेक्षा है कि वह दिशा निर्देश वक्त में दिये गए से धान्तों के अनुसार चले। वो ये सरकार को सुनिश्चित करना है कि उसके द्वारा बनाए गए कोई भी कानून या उसके द्वारा लिए गए कोई भी कदम दिशा निर्देशकों की खिलाफत तो नहीं कर रहे हैं। तो उसमें विदेश नीति पर नियंत्रण के लिए अनुछेद इंकावन में अंतराष्टी, शांती और सुरक्षा को बढ़ावे को लेकर कुछ बातें कही गई हैं। और वो बातें क्या हैं। अर्थात सम्व्यधानिक सिध्धान्त क्या क्या दिये हुए हैं। अनुछेद इंकावन के तहट, डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स अफ स्टेट पॉलिशी के तहट, जिसे दिशा निर्देशक सिध्धान्त कहा हैं। क्या सिध्धान्त हैं। पहला, ये कहा गया है कि अंतर राष्टि, शान्ती और शुरक्षा की अभी व्रिद्धी का प्रयास होगा। भारत की विदेश नीती ऐसी हो, या भारत इस दिशा में सदैव ततपर रहे, जिसे से कि अंतर राष्टि, शान्ती और शुरक्षा की में व्रिद्धी हो। दूसरा, राष्ट्रों के बीच न्याय संगत और सम्मान पूर्ण संबंद रहें। इस पर हम बाद में विस्तार से चर्चा करेंगे कि न्याय संगत संबंद कैसे होते हूं। सम्मान पूर्ण तो आप समझते हैं, जिसमें सभी देशों को बराबरी का दर्जा दिया जाए। चाहे वे आर्थिक रूप से नर्धन कमजोर हों, चाहे वे भागोलिक दिश्टी से छोटे हों, किसी भी कारण से उन्हें किसी भी राष्ट को छोटा ना माला जाए। तो ये उसका दूसरा सिध्धान जो दिशा निर्धेशक में दिया गया है। तीसरा संगठित लोंगो के एक दूसरे से व्यवहारों में अंतरराश्टी विधी और संधी बाध्याओं के प्रती आदर बनाए रखें। अंतरराश्टी संधियां अंतरराश्टी जो व्यवहार हैं कानून हैं विधी हैं उनका सम्मान करना उनका आदर करना और चोथा और अंतिम अंतरराश्टी विवादों को मध्यस्ता के द्वारा निप्ताने का प्रोचसाहन देना। तो भारत की विदेश नीती इन चार दिशा निर्देशकों के अनुपालन के लिए भी वचन बद्ध है और इनका अनुपालन करते हुए भारत के विदेश मंतरी, भारत के विदेशी विभाग सदे ही उस बात का प्रयास करता है कि ये सब बातें प्रुचाहित हो जिसमें अंतराश्टी, शांती को बढ़ाने में मदद मिले, अंतराश्टी विवादों को शांति पूर निप्टाने में प्रात्मिक्ता हो, प्रुचाहन हो, एक दूसरे का सम्मान हो आदी आदी भारत की विदेशनीती की प्रिश्ट भूमे, भारत की विदेशनीती की क्या सीमाओं से अर्थ है, किन सिद्धान्तों को लेकर भारत की विदेशनीती को चलना है उन्हें समझने के बाद कि ने लक्षियों को लेकर भारत की विदेश नीती जारी है इसे समझने के बाद उसके सिध्धान्तों को जानने के बाद अब हम आते हैं भारत विदेश नीती के प्रमुक आदर्श और उद्देश इसका जिक्र वैसे संक्ष्ट में पूर में हो चुका है लेकिन अब आप उ विदेश नीती की प्रिष्ठ भूमी से भी कुछ हद तक वाकिफ हो चुके हैं तो ज़िए हम विदेश नीती और आदर्श की बात करें उद्देशों की बात करें तो पहला उद्देश तो आपको जैसा बताया गया अंतरराश्टी सुरक्षा और शांति का प्रयास दूसरा अंतरराश्टी विवादों की मध्यस्ता द्वारा निप्ताय जाने की नीती का प्रुष्चाहन अंतरराश्टी विवादों को मध्यस्ता द्वारा निप्ताय जाने की नीती को प्रुष्चाहित करना तीसरा उद्धिश सभी राज्य राष्ट्रों को इनके बीच में परसपर अच्छे संबंद बनाये रखना अर्थात भारत सदाई ततपर रहेगा कि उसके संबंद सभी देशों के साथ अच्छे रहे और इस अच्छे संबंदों को अक्षुन बनाये रखने के लिए वह काफी कुछ समझोता कर सकता है बशर्ते उससे उसके राष्ट्री हिद पर बुरा प्रभाव ना पड़े चोथा अंतराष्टी कानून अंतराष्टी संधियां इनके पालन में इनके अनुपालन को सुनिष्चित करना और सम्मान पूर्ण वक्ष संबंद बनाये रखना इन चार बिंदूओं पर तो मैंने पूर्ण में भी चर्चा की अब इसका पांचवा उदेश देखिये क्या है हमारी विदेश नीति का सैनिक गुट बंदी और सैनिक समझोतों से अलग रहना और ऐसा ही नहीं इस प्रकार की गुट बंदियों को निरुट साहिद भी करना खुद तो सैनिक गुट बंदी में शामिल ना हो ये हमारी विदेशनितिक आधार है साथ ही साथ जो लोग शामिल हैं किसी अन्य गुटों में उन्हें निरुट साहिद करना हूँ ये बिंदू इसलिए बहुत महत्पूर्ण है क्योंकि शीच इर्द के दोरान उस काल में आपने अध्यन किया होगा कि किस प्रकार नैटो, सीटो, सिंटो आधी बहुत सारे सैनिक गुट सामने आए और ये सैनिक गुट अमेरिका और सोवियत संग दो खेमों के में बांटने में विश्य को सफल हुए थे भारत इन गुटों में शामिल नहीं गुआ इसलिए तो भारत की नीटी गुट निरपेक्ष नीटी कहलाती है अगला जो देश हमारे हमारी विदेश नीटी का है वह है उपनिवेशवाद का विरोध ही नहीं उग्र विरोध करना भारत जो स्वैम उपनिवेशवाद की नीटी से बहुत ज़्यादा दुष प्रभावी रहा अंग्रेजों ने भारत को उपनिवेश के रूप में बनाय रखा दो सौ वर्ष तक और उपनिवेश के रूप में भारत का जो शोशन किया जिसके प्रणाम से रूप भारत दरिद्रता की कगार पर आ गया निर्धनता की कगार पर आ गया स्वाभाविक है भारत की प्रतिक्रिया रहेगी कि वह ऐसे उपनिवेशवाद की सक्त खिलाफत करे और भारत की विदेश नितिका ये छटवा धार बना साथवा प्रत्येक प्रकार की सामराज जवादी भावना को निरुत साहित करना उपनिवेश वाद तभी पनपता है जब सामराज जवाद हो जो देश सामराज जवादी विचार धारा का है वह उपनिवेशों पर नियंतर रखता है तो भारत एक और जहां उपनिवेशवात के खिलाफत कर रहा था वहीं दूसरी और उसने इसपश्ट किया था किसी भी तरह की सामराज जवादी विचार धारा के खिलाफ रहेगा अर्थाद किसी भी अन्य देश को हड़पने की जो नीती पूर में अपनाई गई कई देशों द्वारा ऐसी नीती के सक्त विरोज में रहेगा और आठवाँ इसका सिध्धान था आठवाँ इसका उद्वाद जातिवाद और सामराज जवाद इनसे पीड़त देशों की सहायता करना इन नीतियों से जो देश पीड़त हुए है क्योंकि भारत जो स्वयम इस दौर से गुजरा है सामराज की नीती का शिकार हुआ है उपनवेश वाद नीती का शिकार हुआ है और जातिवाद का शिकार रहा है उसे मालूम है कि इन नीतियों के कितने दुश्परणाम उसे भगतने पड़े और भगतने पड़ रहे हैं इसलिए भारत ने अपनी विदेश नीति के रुद्जेशों में इस बात को शामिल किया है कि वह ऐसे इस तरीके से जो देश पताडित हुए हैं उनके साथ कंदे से कंदा मिला कर चलेगा उनकी सहायता करेगा तो इसमेकार भारत की विदेश नीति के ये एक तरीके से आठ सिद्धान्त हैं आठ उद्देश हैं